है हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का Bull vs Bear में। आज है 1 अगस्त 2023। आज हम nifty का चार्ट एनालिसिस करने वाले हैं और ये कोशिश करने वाले हैं ये जानने की कि nifty अगले दिन यानी कि 2 अगस्त को किस रेंज में खुल सकता है और हम अपना ट्रेड किस तरीके से प्लान कर सकते हैं। तो देखो, आप लोगों के सामने पूरा चार्ट ड्रॉ करके दिखाऊंगा स्टार्टिंग से, ऐसा नहीं कि मैंने पहले से बना के रख लिया है, बिल्कुल भी नहीं। आप लोगों के सामने ये nifty का वीकली टाइम फ्रेम पे चार्ट ओपन है। देखो, वीकली टाइम फ्रेम पे जब भी आप, आपको जब कभी भी ट्रेड करने बैठ रहे हो आप, उससे पहले आप लोगों को ये चीज़ एक बार अपने अपनी आंखों से इस चार्ट को एक बार देखना ज़रूरी है, खुद से ड्रॉ करके, ना कि दूसरे की वीडियो देखकर उससे आप सीख जाओगे। देखो, सिर्फ ट्रेंड लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करके कोई भी बंदा प्रॉफिटेबल नहीं बन पाएगा। इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो सारी चीज़ें हमें सीखनी पड़ेंगी। तो सबसे पहले मैं nifty का आपको लाइन ड्रॉ करके बताता हूँ। देखो, ये nifty का चार्ट है। यहाँ से nifty एक अच्छे खासे बुल रन में है, ऊपर जाता है, एक अच्छा पुल बैक देता है, फिर ऊपर गया। देखिए, पुल बैक देते हुए ये ऊपर चला गया। अब nifty क्या कर रहा है, यहाँ पर एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। कैसे, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। देखो, यहां से एक लाइन ये गई, इसको ठीक से बनाते हैं। अब ये हो गया पोल और ये बन रहा है हमारा फ्लैग। जब इस फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट होगा ना, तब हमें एक बड़ा ट्रेड मिलेगा। इससे हमें क्या समझ में आता है, जब भी कोई पैटर्न बन रहा होता है ना, तब हमें रुकना होता है और हमें छोटे-छोटे ट्रेड लेने होते हैं, यानी कि स्कैल्पिंग टाइप के हमें ट्रेड लेने होते हैं उस समय। अगर जो बंदा स्कैल्पिंग में एक्सपर्ट नहीं है, वो बंदा इस छोटी रेंज में अपने ट्रेड अवॉइड कर सकता है। देखो, कभी ना कभी तो टूटेगी अब ये रेंज। जब ये रेंज टूटेगी ना, तो एक बहुत बड़ा हमें एक अच्छी खासी रैली देखने को मिलेगी। ये हो गया वीकली टाइम फ्रेम पे हमने चार्ट ड्रॉ कर लिया। अब weekly chart, weekly time frame पे हमें पता चल गया कि मार्केट किस रेंज में घूम सकता है इस वीक, तो इससे हमें आइडिया मिल गया। अब देख लो डेली टाइम फ्रेम पे इसको सीधा खोल लिया करो। अब यहाँ से खोला डेली टाइम फ्रेम पे, हमने जो चार्ट बनाया है उसको और ठीक तरीके से हम अपना एडजस्ट कर लेंगे, किस कैसे वो भी आपको दिखाता हूँ। देखो, ये एक्चुअली में कहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रही है ये ट्रेंड लाइन, तो इसको यहाँ बना देंगे। ये हमारा फ्लैग आपको मैंने बना के दिखाया था, नीचे की लाइन बिल्कुल एग्जैक्ट सही है। अब देखो, डेली टाइम फ्रेम पे ये चल रहा है nifty में। अब हो सकता है nifty यहाँ से इस तरीके से ब्रेकआउट करके ऊपर भी निकल जाए। यहाँ से आया nifty, ऐसे जाके और फिर से ऊपर निकल जाए, ठीक है। एक तो ये भी हो सकता है, और दूसरा क्या हो सकता है, इसी रेंज में घूमता हुआ नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर दे।
इसी रेंज में घूमता हुआ थोड़ी देर नीचे की तरफ ब्रेकआउट ब्रेकडाउन कर दे। एक तो ये हो गया। अब डेली टाइम फ्रेम पे देख लिया हमने कि nifty किस रेंज में घूम सकता है। अब हम 15 मिनट टाइम फ्रेम पे इसको ओपन करेंगे और 15 मिनट टाइम फ्रेम पे देखेंगे कि अगले दिन यानी कि 2 अगस्त को हम किस तरीके से अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। ठीक है, ये डेली टाइम फ्रेम पे आपके सामने है। अब इसको खोल लो 15 मिनट टाइम फ्रेम पे। तीन टाइम फ्रेम फ्रेम आपको ज़रूर देखनी है। कौन कौन सी, एक तो वीकली टाइम फ्रेम हो गई, एक डेली टाइम फ्रेम हो गई और एक हो गई हमारी 15 मिनट की टाइम फ्रेम। ये आपको अगर आप डेली एनालिसिस करते हो ना तो आपको खुद के चार्ट में ये सब ड्रॉ करने में 5 मिनट से भी ज़्यादा नहीं लगेंगे। मैंने आपके सामने ये सब ड्रॉ करके बता दिया है कि किस तरीके से इसको ड्रॉ करना है। अब देखो अगले दिन इस इसको 15 मिनट पे और अच्छे से ड्रॉ कर सकते हो, इसको यहाँ से ऊपर से मिला सकते हो और इस ट्रेंड लाइन को ये नीचे कर सकते हो। जितने छोटे टाइम फ्रेम पे जाते जाओगे उतना हमें एडजस्टमेंट करना पड़ता है इसमें। देखो ये हो गया। अब आप लोग इसको अपने हिसाब से जो बिल्कुल एग्जैक्ट यहाँ पे ट्रेंड लाइन आ रहा है उसके हिसाब से मैच कर लेना। अब देखो, अब कल क्या 2 अगस्त को अगर market gap gap up open होता है, ठीक है, मान लो यहाँ कहीं ओपन होता है, मार्केट ओपन हुआ यहाँ कहीं और यहाँ पे पुल बैक लेके यहाँ पर अगर सपोर्ट लेके वापस ऊपर उठता है तो यहाँ पर एक छोटा सा एसएल देकर एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाकर हम अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। ठीक है, अब अगर मान लो nifty यहीं कहीं पर ओपन होता है इसी जगह पर, ठीक है, nifty इसी जगह पर अगर ओपन होता है, फ्लैट ओपन होता है अगर nifty, तो हमें क्या करना है, प्राइस एक्शन का वेट करना है। देखना है कि अगर मार्केट यहाँ से इससे अगर रेसिस्टेंस लेकर वापस नीचे की तरफ आता है तो हम डाउन साइड का ट्रेड यानी कि पी साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर गैप डाउन ओपन होता है, सपोज अगर nifty यहां कहीं ओपन होता है तो हमें कुछ भी नहीं करना है। क्या करना है, सिर्फ प्राइस एक्शन का वेट करना है। यहां से अगर मार्केट ऊपर जाता है, यहां पर थोड़ा कंसोलिडेट करता है, फिर इसका ब्रेकडाउन देके पुल बैक देके वापस निकलता है, तो फिर हम अपसाइड का ट्रेड प्लान करेंगे। और अगर फ्लैट यहाँ पे गैप डाउन ओपन होकर नीचे की तरफ थोड़ा यहाँ पे टाइम स्पेंड करता है, एक छोटा सा पुल बैक देता है, फिर नीचे निकलता है, तो हम अपना डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। अब आपको समझ आ गया, गैप अप ओपन होना है तो क्या करना है, फ्लैट ओपन होना है तो क्या करना है, अगर nifty गैप डाउन ओपन होता है तो क्या करना है। इन तीनों केसेस में अब अपना अपना ट्रेड प्लान कर सकते हो। देखो मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, ट्रेंड लाइन, सपोर्ट, रेसिस्टेंस, सिर्फ ये चीज़ें ड्रॉ करने से कोई भी बंदा प्रॉफिटेबल नहीं बन सकता। उसके लिए हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी होती हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूँ क्या क्या देखना होता है। अगर आप nifty में ट्रेड कर रहे हो तो आपको साथ में bank nifty का चार्ट देखना जरूरी है, क्योंकि जब तक दोनों सेम डायरेक्शन में नहीं जाएंगे तब तक एक ना एक बंदा फंसेगा, या तो bank nifty का फंसेगा या nifty का फंसेगा। अगर दोनों साथ में जा रहे हैं तो उनके साथ आपको ये भी चेक करना है कि जो भी आपका ट्रेड, जो अगर आपने कोई भी प्रीमियम खरीदा है वो प्रीमियम आपके nifty या बैंक nifty के चार्ट के साथ मूव कर रहा है कि नहीं कर रहा। कई बार ऐसा होता है बैंक nifty nifty के चार्ट मूव कर रहे होते हैं और प्रीमियम अपनी जगह पर स्टक होता है। इस केसेस में अगर आप ट्रेड लेते हो तो भी आपको लॉस होना है। अगर आप nifty को देखकर ट्रेड लेते हो, बैंक nifty नहीं देख रहे हो साथ में, तो आपको आप ट्रैप हो सकते हो। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो सब देखनी। अगर अगर आपको इन सारे टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए कि एक ऑप्शन बायर को क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए ऑप्शन बाइंग करते समय, तो नीचे कमेंट में ज़रूर बता देना, मैं अगली वीडियो उसी पर बना दूंगा। और, और आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं, अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैंने इतनी सारी वीडियो डाल रखी है, स्टॉप लॉस क्या होता है, मोबाइल से ट्रेड कैसे करते हैं, जो एम पैटर्न या डब्ल्यू पैटर्न हम देखते हैं इनका लॉजिक क्या होता है, चार्ट एनालिसिस क्या होती है, कैंडलस्टिक पैटर्न क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें आपने देखा होगा। कोई भी अगर हॉरिजॉन्टल लाइन है, सपोज करो एक आ, कोई लाइन है जो कि एक सपोर्ट का काम कर रही है किसी स्टॉक के लिए, और जब वो स्टॉक उस सपोर्ट लाइन को तोड़ता है तो वही सपोर्ट लाइन उसके लिए रेसिस्टेंस का काम करने लगती है। ये किस तरीके से होता है ये इस वीडियो में मैंने बताया, वाई रेसिस्टेंस बिकम सपोर्ट। आप जाके देखो और बताओ किस और टॉपिक पर वीडियो चाहिए, मैं उस टॉपिक पर आपके लिए वीडियो बना दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो अगर एनालिसिस पसंद आई हो तो। डेली इस चैनल पर nifty और बैंक nifty की एनालिसिस वीडियो आती रहेंगी। गुड नाइट, जय श्री कृष्णा।